हेलो एवरीवन तो चलिए देख लेते हैं आज का पहला टिप। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला टिप क्या है। जब भी हम लोग को बहुत ज़्यादा ये बिरयानी या पुलाव बनाना रहता है तो बहुत ज़्यादा प्याज इस तरह से छोटा टुकड़ा में काटना पड़ता है। देखिए इस तरह से स्लाइस करना पड़ता है। तो इतना ज़्यादा प्याज काटने की वजह से हम लोग हम लोग का आँसू ऐसे ही बहते रहेगा। जितना देर आप प्याज को स्लाइस करेंगे इस तरह से तो उससे अच्छा कम टाइम में आप बहुत ज़्यादा प्याज को किस तरह से आप काट सकते हैं। देखिए ये है कटर, ये चिप्स कटर है, लेकिन आप इससे बहुत आसानी से देखिए इसको आप स्लाइस में काट सकते हैं। देखिए प्याज को जल्दी जल्दी कम टाइम में। तो इस तरह से आप देखिए इस तरह से स्लाइस करेंगे चिप्स कटर से तो आपका टाइम भी बचेगा और आपका आँसू भी कम गिरेगा। तो I hope ये टिप्स आपको अच्छा लगा होगा। देखिए इस तरह से आप कर सकते हैं और आपका बहुत ज़्यादा प्याज भी स्लाइस हो जाएगा। देखिए कित, कितना ज़्यादा तुरंत हो गया है। तो चलिए देख लेते हैं दूसरा टिप्स। तो देखिए जब भी हम लोग इस तरह का जो साड़ी पहनते हैं उसका आंचल बनाते हैं तो मोटा हो जाता है आंचल। जब हम लोग उसमें पिन लगाते हैं तो क्या होता है वो घुसता ही नहीं है बहुत, या टेढ़ा हो जाता है पिन या घुसेगा नहीं। देखिए जब भी इस तरह का आपके साथ होगा तो देखिए इस तरह से साबुन ले लीजिए और चार से पाँच बार इसमें आप घुसाइए साबुन में इस तरह से, जिस तरह से वीडियो में बता रहे हैं। इसके बाद आप इस तरह से पिन लगाइए, देखिए तुरंत घुस जाएगा। कभी भी इस तरह का होगा तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो चलिए देख लेते हैं तीसरा टिप्स। ये है देखिए पेटीकोट। हम लोग जब भी मशीन में, वॉशिंग मशीन में डालते हैं इस तरह का नाड़ा वाला, ये आप देखिए पेटीकोट हुआ या फिर आपका जो नाड़ा वाला इस तरह का जो सलवार सूट होता है तो उसमें भी हम लोग ऐसे ही सीधा डाल देते हैं तो पूरा मशीन में सब कपड़ा को अपना ये जो नाड़ा है उसमें फंसा लेता है, तो निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो तब आप इस तरह से आप कर सकते हैं। देखिए जैसे वीडियो में बता रहे हैं, अब रबड़ बैंड इस तरह से लगा सकते हैं, आपका जो नाड़ा है वो नहीं फंसेगा दूसरा कपड़ा में। तो चलिए देख लेते हैं चौथा टिप्स। तो देखिए मतलब आलू तो मतलब सप्ताह में एक या दो बार तो बनना ही बनना होता है घर में। देखिए इस तरह से हम लोग जब भुंजिया के लिए काटते हैं, देखिए इस तरह से एक एक करके देखिए इस तरह स्लाइस करते हैं, बहुत टाइम लगता है। तो देखिए आप एक आलू को देखिए एक ही बार में देखिए आप पूरा स्लाइस में काट सकते हैं। देखिए जिस तरह से हम वीडियो में बता रहे हैं ध्यान से देखिए, इस तरह से आपको करना है तो आपका आलू देखिए एक ही बार में आप आप काट लेंगे। देखिए बहुत ही आसानी से देखिए इस तरह से करना है तो आपका टाइम भी बच जाएगा और बहुत जल्दी आपका बहुत सारा आलू आप भुजिया के लिए काट सकते हैं। क्योंकि हम लोग अक्सर हम लोग सुबह हड़बड़ाए रहते हैं बच्चों को स्कूल टिफ़िन भेजने के लिए, सबसे ज़्यादा तो भुजिया बनता ही है बच्चों का टिफ़िन में।
तो चलिए देख लेते हैं पांचवा टिप। तो ये देखिए हम लोग क्या क्या जुगाड़ करते हैं इस तरह से जब कुछ भी सामान आता है उसको डब्बे में भर देते हैं, जो बच जाता है उसको रखने के लिए। देखिए इस तरह से क्लिप का या तो रबड़ बैंड का तो और क्या क्या हम लोग उसमें बाँध देते हैं, फिर भी उसके अंदर मॉइस्चर घुस ही जाता है और ख़राब हो जाता है जो भी इसके अंदर रहता है। तो चलिए देख लेते हैं ऐसा क्या करेंगे जो उसमें आपका जो सामान है आपका ख़राब भी ना हो और टाइम भी बचत हो और आपका रखने का जगह भी बचत हो। देखिए इस तरह से जो इतना सारा देखिए इतना डाल लिया और इधर आधा बचा हुआ देखिए, तो उस तरह से आप जितना एक्स्ट्रा जो ऊपर प्लास्टिक है उसको आप इस तरह से कट कर लीजिए सबका। देखिए जितना है उसके हिसाब से देखिए इसको कट कर लिए, सबको इसी तरह से कट कर लेते हैं। इस तरह से करने से क्या है कि आपका जो रखने का जगह होता है वो भी कम हो जाता है। आ, कम जगह में बहुत ज़्यादा सामान रख सकते हैं। और अक्सर हम लोग देखते हैं ना कि दुकान में किस तरह से दालें वगैरह वो लोग पैकिंग करते हैं, तो उसमें क्या करते हैं वो लोग मोमबत्ती से वो लोग सील कर देते हैं और उसमें कोई मॉइस्चर नहीं घुसता है। तो देखिए इस तरह से मोमबत्ती ले लेंगे, इसके बाद सबको देखिए इस तरह से हल्का हल्का गरम करना है। अगर आपको हाथ में गरम लगता है तो आप इस तरह का आप टॉवल ले सकते हैं, किचन टॉवल, उससे दबाइएगा। लेकिन इतना ज़्यादा भी गर्म नहीं करना है कि हाथ जल जाए, लेकिन हल्का हल्का देखिए गर्म करना है, फिर दबाते जाना है। बहुत ही आराम से हो जाता है और बहुत अच्छे से सील हो जाता है। आप देखेंगे कि बहुत दिन तक रखने के बाद भी जो अंदर में है सामान वो ख़राब नहीं होता है। तो I hope आपको ये टिप पसंद आया होगा। अगर पसंद आ रहा है टिप तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इसी तरह का वीडियो लेकर आते रहते हैं। देखिए सबको देखिए किस तरह से हम सील कर दे रहे हैं। और आपको अगर इस तरह से दबाने में अगर दिक्कत हो रहा है तो आपका घर में जो रोटी बनाने वाला चिमटा आता है, सबके घरों में होता है रोटी जो बनाते हैं उसका चिमटा, आप उससे भी आप दबा दबा के कर सकते हैं उसको गर्म करके। मोमबत्ती में अगर गर्म करना नहीं चाहेंगे तो आप गैस में हल्का सा चिमटा को गरम कर लीजिए। इसके बाद आप दबाइएगा चिमटा से तो बहुत अच्छा आसानी से वो लॉक हो जाता है, सील हो जाता है प्लास्टिक। देखिए इस तरह से मोमबत्ती में तो उतना जल्दी नहीं होगा आपको, आप चाहे तो आप गैस में गरम करके चिमटा को इस तरह से कर सकते हैं। देखिए रखने में भी देखिए कितना अच्छा लगता है देखने में भी, और उसका जो जगह है कम गिरेगा। तो चलिए देख लेते हैं पांचवा टिप्स। तो देखिए इस तरह का जो सैंडल होता है देखिए घिस जाता है देखिए पीछे, इसके बाद क्या होता है इस तरह से स्लिप होने का डर रहता है। आपके साथ भी अगर इसी तरह का होता है तो आप देखिए इस तरह से आप ग्लूगन, आप आजकल सबके घरों में होता ही है, तो आप ग्लूगन से इस तरह से आप लाइनिंग कर दीजिए या डॉट डॉट बना दीजिए, तो आपका जो ये सैंडल है वो कभी स्लिप नहीं करेगा। देखिए इस तरह से अगर आपके पास इस तरह का जो आपके पास ग्लूगन नहीं है तो आप आरी वाला चाकू होगा तो उससे भी आप थोड़ा सा रगड़ दीजिए।
तो ये लास्ट टिप है, देखिए ये चाय बना रहे हैं इस तरह से। तो आप भी इस तरह से अगर करते हैं चाय बनाते समय तो चाय बहुत अच्छा बनती है। आप देखे ही होंगे रोड साइड जो चाय वाले भैया होते हैं इसी तरह से बनाते हैं तो बहुत अच्छी चाय बनती है।